आज की वीडियो में बात करेंगे परिभ्रूणपोष एवं फलभित्ति में अन्तर के बारे में। तो आइए जानते हैं क्या होता है ये। तो जो परिभ्रूणपोष है, बीजों में उपस्थित जो बीजांड काय है एक पतले आवरण के रूप में बचा रह जाता है, इसी को परिभ्रूणपोष कहते हैं। और वहीं पर जो फलभित्ति है तो निषेचन के बाद अंडाशय की भित्ति फल के कवच या फल भित्ति में परिवर्तित हो जाती है। दूसरे नंबर पे है, यह फल एवं बीज को अतिरिक्त पोषकता प्रदान करता है परिभ्रूणपोष, और जो फल भित्ति है ये फल की सुरक्षा करता है। तो आइए इसको चित्र से समझते हैं कि परिभ्रूणपोष और फल भित्ति क्या होते हैं। तो जैसे जो बीज है, बीजों में उपस्थित बीजांड काय, तो देखिए आपने बीजांड देखा होगा, बीजांड का चित्र, तो इस तरह से कुछ बीजांड का चित्र होता है। तो इसमें बीजांड काय किसको कहते हैं, तो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है, बीच वाले को तो भ्रूण कोश कहते हैं। तो बीच वाले हिस्से को छोड़ करके जो बाकी हिस्सा बचता है उसी को बीजांड काय कहते हैं। जब निषेचन हो जाता है तो यही जो भ्रूण कोश है ये तो बदल जाता है भ्रूण में, और ये जो बीजांड काय है ये भी इसके साथ में घुल करके इसी के साथ में मिल जाता है और इसी को पोषण दे रहा होता है थोड़ा बहुत। ये जो आवरण है बीजांड का है, पतले आवरण के रूप में यहाँ पे बताया गया है कि ये होता है। तो जब निषेचन हो जाता है और ये भ्रूण बदल जाता है तो ये बीजांड काय भी नष्ट हो जाता है और इसी में समा जाता है, लेकिन इसके बाद भी कुछ हिस्सा इस बीजांड काय का बच जाता है और उसी को परिभ्रूणपोष कहते हैं। निषेचन में क्या है, निषेचन के बाद अंडाशय की भित्ति, तो ये पुष्प का मादा भाग है और ये जो फूला हुआ भाग है इसी को अंडाशय कहते हैं, और अंडाशय के अंदर ही बीजांड होता है। तो निषेचन जब हो जाता है, बीजांड जो है बीज में कन्वर्ट होगा और ये वाला हिस्सा फल में कन्वर्ट होगा। तो फल को फल में कन्वर्ट होगा तो फल के बाहर तो आवरण होता है, कोई भी फल है, सेब है, अमरूद है, तो सभी के बाहर उसका एक छिलका होता है, आवरण होता है। तो उसी को जो कवच कहा जा रहा है वही फल भित्ति कहला रही है। जो फलों में छिलका पाया जाता है उसी को कवच कहते हैं, उसी को फल भित्ति कहते हैं। तो निषेचन के बाद यही अंडाशय जो है, ये जो हिस्सा जो अंडाशय का है, यही कन्वर्ट हो जाता है फल की भित्ति के रूप में, यानी फल के कवच के रूप में बदल जाता है। और ये क्या करता है, फल की सुरक्षा करता है। तो जो फल के बाहर छिलका होता है वो फल के अंदर के जो गूदा पाया जा रहा है उसकी सुरक्षा कर रहा है, ताकि डायरेक्टली कोई भी ईजिली उसको इन्फेक्ट ना कर पाए।
किसी भी प्रकार का कीटाणु। तो जो फल के बाहर आवरण है वही फल भित्ति है। अब परिभ्रूणपोष में ये जो है फल एवं बीज को अतिरिक्त पोषकता प्रदान करता है। तो जैसे अभी बताया था पहले कि यही इसमें समा जाता है और इसको पोषण देता है और कुछ हिस्सा बच भी जाता है। तो जो बीजांड का कुछ हिस्सा यहाँ पे बच जा रहा है उसी को परिभ्रूणपोष कहते हैं और वो इसको क्या कर रहा था, पोषण भी प्रदान कर रहा होता है, यह भी थोड़े पहले बताया गया था। तो इस प्रकार से ये परिभ्रूणपोष और फल भित्ति है, यानी परिभ्रूणपोष क्या है, बीजांड काय का बचा हुआ हिस्सा है और ये इसको जो भ्रूण कोश है जो कन्वर्ट होता है भ्रूण में, इसको पोषण देता है और वहीं पर फल के बाहर जो आवरण मिलता है उसी को फल भित्ति कहते हैं और वो फल की सुरक्षा करता है।